Hello friends, Radhe Radhe, हर हर महादेव। मैं मीनाक्षी अब आपके सामने फिर से प्रेजेंट हुई हूँ अपने अगले वीडियो और अगले टॉपिक के साथ, जिसका नाम है stages in the life span. अब उसमें जो भी स्टेजेस आपको मैं बताऊंगी, उसके आगे उसमें मैं एक एक स्टेज को इन डिटेल जाने वाली हूँ। तो आगे आने वाले वीडियोस में आपको अनेकों अनेकों इंफॉर्मेशन अबाउट Human development और पूरे लाइफ स्पैन में हर एक इंडिविजुअल स्टेजेस और स्टेप्स के बारे में मिलेंगी, जिससे आपको बहुत कुछ उसके बारे में इंफॉर्मेशन प्राप्त होगी। तो दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आपसे एक चीज़ पूछना चाहती हूँ कि क्या आपने मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब किया? नहीं किया तो अभी सबसे पहले आप उसको लाइक एंड सब्सक्राइब करिए इस वीडियो को, जिससे कि उस सब्सक्रिप्शन के बाद आपको मेरे सभी आने वाले वीडियोस, आने वाली चीज़ों का आप फ़ायदा उठा सकें। इसलिए सबसे पहले जाइए और सब्सक्राइब करिए। ठीक है दोस्तों, अब मैं इस इंफॉर्मेशन को और आगे बढ़ाती हूँ। तो जैसा कि पिछले कुछ वीडियोस में हमने देखा, development के बारे में जाना, Human development के बारे में, Developmental changes के बारे में, एटीट्यूड्स के बारे में, जो कि हमारे Developmental changes के प्रति हमारी जो अंदर एटीट्यूड्स डेवलप होते हैं उसके बारे में, कुछ डेवलपमेंटल टास्क के बारे में जाना जो कि हमारे आगे के फ्यूचर development और एडजस्टमेंट के लिए बहुत इम्पोर्टेंट होता है और जो एक बनाया गया है in the every periods of life span में हर एज ग्रुप के लिए, उसके बारे में हम लोग ने जानकारियाँ ली। अब चलिए इसी दौर में आगे बढ़ते हैं और थोड़ी और जानकारियाँ प्राप्त करते हैं। तो सबसे पहले जो हमारी पूरी लाइफ स्पैन होती है, लाइफ स्पैन मीन्स कि ड्यूरिंग द कंसेप्शन, जब एक बच्चा माँ की कोख में आता है, जब उसका उत्पत्ति होती है, उससे लेके जब वो जन्म लेता है till the end of his life, ये हमारे पूरे लाइफ स्पैन का मतलब होता है पूरे हमारे जीवन में। और उस पूरे जीवन में हमारे कुछ स्टेजेस हैं जिसको नाम दिए गए हैं, कौन सा स्टेज कब से कब तक का होता है। तो चलिए उसके बारे में जानते हैं। तो हमारे पूरे लाइफ स्पैन में हम कैटेगराइज किए हैं टेन स्टेजेस। सबसे पहला वो स्टेज है जिसको हम बोल सकते हैं prenatal periods. Prenatal period का टाइम होता है टाइम ऑफ कंसेप्शन से लेके जब तक कि बच्चा जन्म नहीं ले लेता, कंसेप्शन टू बर्थ उसका पीरियड होता है, उसको बोलते हैं prenatal पीरियड। नेक्स्ट, उसके बाद हमारा पीरियड आता है इन्फेंसी। इन्फेंसी पीरियड बोलते हैं जब जैसे ही बच्चा जन्म लेता है, from the time of the birth of a child to the end of the second week, जब वो चौदह दिन का, चौदह पंद्रह दिन का बच्चा हो जाता है, उस, उस पीरियड को इन्फेंसी पीरियड बोलते हैं हम अपने लाइफ स्पैन स्टेज में। नेक्स्ट क्या आता है, नेक्स्ट पीरियड को क्या बोलते हैं, बेबीहुड, जिसका, जिसके स्टार्ट हो जाता है end of the second week और वो चलता है end of the second year, जब तक बच्चा दो साल का, दो हफ्ते से लेके, जब बच्चा दो हफ्ते का था तब से लेके दो साल तक का समय जो होता है उसको बेबीहुड पीरियड बोलते हैं। उसके बाद आता है early childhood. Early childhood का पीरियड दो साल से लेके छह साल तक होता है, two to six years. Then comes late childhood, उसका पीरियड सिक्स से छह साल से लेके दस से बारह साल तक का, six years to ten to twelve years तक का, उसको बोलते हैं late childhood. Then comes puberty. Puberty को हम प्री एडोलेसेंस पीरियड भी बोल सकते हैं। उसका जो टाइम पीरियड होता है दैट इज दस बारह साल से लेके तेरह चौदह साल तक, मतलब ten to twelve years to thirteen to fourteen years, उसको बोलते हैं हम puberty period, pre adolescent stage. Then comes adolescence period. Adolescence period is the time between thirteen और फोर्टीन ईयर्स टू एटीन ईयर्स तक, तेरह से चौदह साल से लेके अठारह साल तक के पीरियड को हम एडोलेसेंस स्टेज बोलते हैं। Then comes early adulthood. Early adulthood अट्ठारह साल से लेके चालीस साल तक की होती है, एटीन ईयर्स टू फोर्टी ईयर्स, उसको हम अर्ली एडल्टहुड बोलते हैं। Then after early adulthood comes middle age. Middle age is the time period between forty years to sixty years. And then least but not the that comes old age. Old age यानी sixty years to till death, साठ साल के होने तक और मृत्यु तक के समय को हम ओल्ड एज बोलते हैं। तो इस तरह से ये जो different periods of life span है that is categorize into ten different stages, steps, periods, whatever you want to call it.
सो, अब इन सारे दसों जो हमारे पीरियड्स हैं लाइफ स्पैन के, अब उसको मैं एक एक करके इन डिटेल में अपने आज के भी वीडियो में मैं शुरू करूंगी और आगे आने वाले सभी वीडियोस में इन सारे पीरियड्स को मैं बहुत ही डिटेल में डिस्कस करने वाली हूँ, जिससे आपको खुद के जो आपने हर एक स्टेज पे जो आपने एक्सपीरियंस किया है या आगे आपके आने वाले कुछ ऐसे बच्चे होंगे जिनको आप देखेंगे तो आपको काफ़ी कुछ उस बारे में जानकारी मिलेगी कि रियल लाइफ में वो एक्चुअली क्या मायने रखता है। तो जानकारियाँ जो होती हैं हमें बहुत सारी experiences, knowledge gives lots of experiences. So knowledge gain करना is the most important thing which makes a person to adjust in the present and in the future. So please subscribe my channel to gain more more information. So चलिए पहले स्टेज पे आते हैं, that is prenatal period. That is the first most and important period of starting of our life span. तो सबसे पहले हम prenatal पीरियड, जैसा कि हम जानते हैं, जब बच्चे की शुरुआत होती है वुम्ब के अंदर, माँ के पेट के अंदर, that is the time of conception, और जब तक वो शिशु जन्म नहीं ले लेता है, चाइल्ड बर्थ तक के पीरियड को prenatal पीरियड बोलते हैं। तो इसको, इसके लिए कुछ इस, इस पीरियड की कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स बताई गई हैं। इसके अपने ही इम्पोर्टेंस होते हैं, अपने कुछ कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स होते हैं, जिसको छः पॉइंट्स में, सिक्स पॉइंट्स में बताया गया है। तो और सबसे पहले तो ये जान लें कि it's a very important that this period is, जिससे कि ये जब at the time of conception से लेके बर्थ तक का जो समय होता है, that is very crucial for the child also, जिससे कि इस उस उस बच्चे, ये पीरियड उस बच्चा जो जन्म लेने वाला है उसके आगे आने वाले होल लाइफ के लिए ये एक फाउंडेशन आप समझ सकते हो। उसका उसके development में, फ्यूचर पूरे लाइफ स्पैन के development में बहुत बहुत इम्पोर्टेंस रखता है। तो चलिए इसके कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में कुछ जानकारियां लेते हैं।
सबसे पहला है the hereditary endowment. Hereditary endowment क्या होता है? The changes will be quantitative and qualitative. ये जो हेरिडिटरी एंडोनमेंट होता है, इसमें जो चेंजेस होते हैं वो क्वांटिटेटिव होते हैं, क्वालिटेटिव नहीं होते। और जैसा कि हम ये हेरिडिटरी एंडोनमेंट ये जो होता है ये एक बच्चे के लिए एक फाउंडेशन स्टोन क्रिएट करता है, जिससे कि उसका आगे का लेटर development कैसा हो रहा है, अच्छा हो रहा है कि खराब हो रहा है। और ये at the time of conception fixed हो जाता है once and for all at this time. जब फेवरेबल और अनफेवरेबल कंडीशन जो भी आ, आ, ये जो माँ के आ, जैसे ही माँ कंसेप्शन करती है तो while some of the favorable or unfavorable condition both before and after birth may and probably will affect to some extent the physical and psychological traits. हाँ, जो उस चाइल्ड के अंदर जो अंदर डेवलप कर रहा है उस चाइल्ड के अंदर वो physical and psychological traits develop होते हैं। It totally depends of the on the favorable and unfavorable conditions what the mother face at from the time of conception till the birth of the child. So ये जो हेरिडिटरी एंडोनमेंट बच्चे के अंदर जो उत्पन्न होता है या बिल्डअप होता है, that totally depends upon the favorable and unfavorable conditions what the mother face, और जो कि जिसका कि उस बच्चे के फ्यूचर development पे बहुत बड़ा इम्पैक्ट होता है। दूसरा फीचर्स, दूसरा कैरेक्टरिस्टिक्स पे अगर हम जाएँ तो that is favourable conditions in the mother's body. क्या फेवरेबल कंडीशंस है मदर बॉडीज? वो क्या करता है, अगर फेवरेबल कंडीशन है माँ के अंदर बॉडी में तो it foster the development of the hereditary endowment. Hereditary potentials को वो और बढ़ाएगा और फोस्टर करेगा। और अगर अनफेवरेबल कंडीशन है तो वहीं पे development का स्टंट एज स्टंट कंडीशन पैदा हो जाएगी, वहीं पे एक रोकथाम सी हो जाएगी, तो which distort the pattern in the child for his और हर फ्यूचर development. इसीलिए माँ के बॉडी के अंदर फेवरेबल कंडीशंस का होना is very important. That's why we say that prenatal period is very very important.
तो इस पीरियड का अगर हम नेक्स्ट करेक्टरिस्टिक देखें तो the sex of the newly created individual, जो भी सेक्स का, आ, बच्चे का हो रहा है, हाँ, at the time of the conception and conditions within the mother's body is fixed. जो भी बच्चा न्यू क्रिएचर, जो न्यू इंडिविजुअल डेवलप हो रहा है, वो उसका at the time of conception he sex जो है वो फिक्स्ड हो जाता है। Either he will be a boy or girl. So next characteristics है proportional, uh, proportionally greater growth and development takes place during the prenatal period than at any other time throughout the individual's life span. मतलब कि ये जो prenatal पीरियड है ये पूरे लाइफ स्पैन का सबसे, अ, कह सकते हैं प्रोपोर्शनली सबसे बड़ा पीरियड माना जाता है, अ, पूरे इंटायर लाइफ स्पैन में। इस, ये, इसका जो टाइम पीरियड होता है that is much much greater than any other stage in the life span. Then next feature is that it is the time of, it is the time of many hazards. ये अपने साथ साथ ये जो prenatal पीरियड है ये बहुत सारे अपने साथ हजार्ड्स भी लेके आता है, बहुत सारी कठिनाइयाँ फिजिकली भी और साइकोलॉजिकली भी, बहुत फिजिकल एंड साइकोलॉजिकल हजार्ड्स भी अपने साथ लेके आता है। इसको डिटेल में हम आगे जानेंगे किस तरह के फिजिकल एंड साइकोलॉजिकल हजार्ड्स होते हैं इस पीरियड के। देन इसका last but not the least characteristic, the prenatal period is the time when significant people form attitudes toward newly created individuals. और ये जो एटीट्यूड क्रिएट होता है न्यूली क्रिएटेड इंडिविजुअल के प्रति कुछ खास लोगों का, that gives the very significant impact on the development of the child in his or her later in the future development. जो कि क्या होता है कि जो एटीट्यूड फॉर्म हो जाता है वो वही एटीट्यूड बच्चे के जन्म के बाद भी उसके साथ उसके अर्ली फॉर्मेटिव ईयर्स में भी वो सिग्निफिकेंट लोग उस बच्चे के साथ करते हैं, उस हिसाब से उसको ट्रीट करते हैं। उसके शुरुआती समय में जब उसका बहुत सारी चीज़ों का फॉर्मेशन होता है, हाँ, तो उसका development होता है, उस दौरान वो जो एक फॉर्मेटिव ईयर्स जो एक इम्पोर्टेंस लिए होता है उसमें इंडिविजुअल्स जो हैं वो जो एटीट्यूड फॉर्म किए होते हैं उसी के अकॉर्डिंग उस बच्चे को ट्रीट करते हैं, जिससे कि आगे उसको बहुत ही, आ, उसके फ्यूचर, आ, फ्यूचर development में, आ, बहुत सारे अनफेवरेबल पैटर्न्स देखने को मिल सकते हैं।
तो ये कुछ इम्पॉर्टेंट फीचर्स या आप कह सकते हैं करेक्टरिस्टिक्स prenatal पीरियड के बारे में हुए। अब इस prenatal पीरियड के बाद आ, सबसे पहले हमें जानना ये ज़रूरी होगा कि जीवन की उत्पत्ति आखिर होती कैसे है biologically. How life begins, that is the topic. How life begins from the conception, how conception forms. तो ऐसी बहुत सारे स्टेजेस, बहुत सारी छोटी छोटी चीज़ें, तो वो मैं अब नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी, आपको इन्फॉर्मेशन दूंगी। Please like and subscribe my video and please push the bell icon so you can get the notification. Please please हो सके तो शेयर भी करिए। मैं आपको गारंटी देती हूँ कि आपको बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस और बहुत अच्छे अच्छे इन्फॉर्मेशंस आगे जानने को मिलेंगी। और इसी के साथ मैं अपने शब्दों को विराम देती हूँ। फिर मिलते हैं और इन्फॉर्मेशंस इसके आगे और भी इन्फॉर्मेशंस हैं उसके साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।